हेलो दोस्तों आग जो मैं बहुत ज़्यादा खूस हूँ क्योंकि आप लोग के प्यार और सपोर्ट से मेरे पास फानली जो है मेरे गूगल एडसेंस का पीन वेरिफिकेशन लेटर मुझे मिल चुका है दोस्तों मैंने अपने पीछली वीडियो में आपको बताया था कि एडसेंस में आइडनिटी वेरिफिकेशन कैसे किया जाता है उसके बाद जो है गूगल आपको पीन वेरिफिकेशन के लिए एक लेटर भेजता है बाई पोस्ट तो ये लेटर दोस्तों मुझको आइडनिट सपता का वेड करना चाहिए लेकिन गूगल जो है इसको तीन सपता के अंदर लगबग सेंड कर देता है तो अगर आपका पीन वेरिफिकेशन लेटर नहीं मिला तो आप अपने नजदी की पोस्ट आफिस में जाकर पता जरू लगाएं और ध्यान रहें कि आपके पास पडोस या गाओं महलों के लोग भी इस लेटर का मिर्स्वीच कर सकते हैं तो इसका पता लगाते रहें तो फाइनले दोस्तों आज की इस वीडियो में इसकी अन्बॉक्सिंग करेंगे और अपने चैनल पर जैसा कि आपको पता है कि पीन वेरिफिकेसन करने के बाद एडसेंस में आप अपना बैंक डिटेल्स कैसे अड़ करेंगे तो दोस्तों एक पूरी सिरीज जो मैंने तयार कर रखा है और फाइनली लास्ट में एक पूरी आपको वीडियो देखने हो मिलेगी जहाँ पर की चैनल मोटाइज होने के बाद एडसेंस में क्या-क्या चीजे करनी चाहिए कि आपका जो है पेमेंट कहीं पर भी रूके न आपका पेमेंट जो है एडसेंस से आपके अकाउन में ट्रांसफर डिरेक्टली होने लगे तो दोस्तों आज की वीडियो काफी मज़दार होने वाला है और इस लेटर की अनबॉक्सिंग करने वाले है आज की इस वीडियो में और इसमें जो पीन हमको मिला है उसको एडसेंस में कहाँ पर डालका पीन वेरिफिकेसन हम करेंगे यह सारी चीजे में आपको बताने वाला हूँ तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तों इसकी अनबॉक्सिंग करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि हाँ पर आप उपर साइड में देख सकते है रिमूब साइड एज फर्स्ट इस साइड भी दिया गया है रिमूब साइड एज फर्स्ट और नीचे भी दिया गया है रिमूब साइड एज फर्स्ट मतलब आपको यहां से ऐसे और ऐसे यहां पर फाड़ना है इसको तो दोस्तों इस side जो है remove side edge first नहीं लिखा गया तो इस side से आपको नहीं फारना है और इसके बाद जो ये later पूरा open हो जागा और इसके अंदर जो है आपको pin दिखाई देगा और ये pin दोस्तों आपको light में अगर ऐसी तरस करेंगे तो भी आपको नजर आ जाएगा जैसा कि मैं आपको बता दूँ कि मेरा pin यहाँ पर दिखाई दे रहा है light में तो आप light में भी इसको देख सकते हैं और वहाँ पर pin इंटर प्यार कर बिना इसको crack किये या बिना फाड़े वहाँ पर verification कर सकते हैं तो यह मुझे थोड़ा सा इसमें fault लगा क्योंकि इतना safety देने के बाद जो हमारा pin light में इस तरह से करने से दिख जा रहा है तो यह मुझे थोड़ा सा इसमें fault लगा फिर भी चली कोई बात नहीं अपना adsense pin verification कर लेते हैं और यहाँ पर आपको ऊपर साट में डेख सकते हैं remove side each first और इधर भी remove side each first और यहाँ पर भी remove side each first जो है लिखा गया है और पीछे जो है आपका address रहेगा और barcode रहेगा तो पीछे मैं नहीं दिखाऊंगा क्योंकि वहाँ पर address है और यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि साइट जो है रिमूब साइड एच फर्स्ट नहीं लिखा गया है मतलब इस साइट से जो है आपको नहीं फारना है तो इस लेटर को चलिए सबसे पहले हम यहां से फारते हैं तो दोस्तों लेटर ये जोए कुछ इस तर से आप फाड लेंगे और इसको जैसे आप उपेन करेंगे आपको जोए पीन आपका जोए इसके अंदर नजर आयागा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यूर पीन जो है लिखा गया है और यहाँ पर कैसे आपको इसको वेरिफाई करना है वो चीज़े यहाँ पर आपको बताई गई है तो यह दोस्तों कोई नहीं दिखाता है लेकिन मैं आपको उपेन करकर दिखा रहा हूँ आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको Google AdSense पीन वेरिफिकेशन का लेटर मिलेगा और इसके अंदर कुछ पीन इस तरह से आपको यहाँ पर दिखाई देगी और यहाँ पर आप देख सकते हैं Google AdSense, Your Google AdSense Personal Identification Number 5 जो है यहाँ पर दिया गया है और यहाँ पर Step 1, Step 2, Step 3, Step 4 जो है बताया गया है कि आपको कैसे जो है करना है सब सब पहले आपको अपना Google AdSense open करना है वहाँ पर Step 2 में जो है जो है जाना है Step 2 में आपको Setting Icon पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो है पर पेमेंट्स का option मिलेगा और Step 3 में आपको जो है यहाँ पर in the left navigation bar click account information then click verify address उसके बाद जो दोस्तों Step 4 में आपको enter your pin as it appear on the right side click submit pin पीन डालने के बाद आपको submit कर देना है और आपका AdSense verification हो जाएगा तो चली मैं आपको अपनी laptop लेचलता हूँ और वहाँ पर Google AdSense को open करकर जो है कैसे इसको verify करना है मैं आपको पताता हूँ दोस्तों AdSense open करने के बाद आपको यहाँ पर एक notification message दिखेगा your payments are currently on hold because you have not verified your address तो address verify करने के लिए यही pin जो है हमको यहाँ पर verify करने के लिए डालना होगा तो आप देख सकते हैं आपको नीचे भी जो यहाँ पर verify your billing address का एक option मिलेगा तो आपको यहाँ पर verify का button दिखाई देगा तो यहाँ पर आपको click करना है और आप यहाँ पर देख सकते हैं we posted a pin to you on जो भी date को यह भेजेंगे हमको pin वो date रहेगा it should take 2-4 weeks to arrive दो से चार सप्ता जो है पहुचने मिलेग सकता है और verify your address by entering the pin we sent you तो जो pin हमको मिला है यहाँ पर डाल को जो है verify करना है दोस्तों pin verify करने के लिए हमको यहाँ पर verify को उपर click करना है और आप यहाँ पर देख सकते हैं your pin और यहाँ पर you have three attempts remaining के वल तीन बार जो है आपको डा लेटर में आपको यहाँ पर डालना है तो मैं यहाँ पर जो भी मुझे pin लेटर मिला मैं आपको यहाँ पर डाल कर दिखा देता हूँ तो ये पीन आपको सही से डालना है, यहापर तीन बार का ही ओप्सन है, तो आपको ये डालते वक्त ध्यान देना है, तो एक दो बार मैं चच्छल से करा लिजिए, नहीं तो ये जो mistake होगा, तो आपको फिर जो प्रॉलम हो सकती है, तो मैंने जो यहापर पीन अपना अच्छ और आप यहां पर देख सकते दोस्तों कि your billing address has been verified thanks for providing the pin तो इस तरह से आपको message मिल जाएगा और हमारा billing address यहां पर verify हो चुका है बहुत ही आसानी से और इतना ही छोड़ा सा step करना था और यह completely हो चुका है हम इसको एक बार refresh कर लेते हैं AdSense को और आप यहां पर देख सकते हैं यह notification जो यहां से हट गया जो कि pin verification का था तो दोस्तों pin verification करने के बाद हम यहां पर देख लेतें कि यहां पर bank account एक ट करने का option आ और रहा है कि नहीं तो अभी payment account या bank account जो एक ट करने का option नहीं आ रहा है तो यहाँ पर सायद 10 डॉलर complete होने के बाद ही आएगा तो अभी मेरे AdSense में आप देख सकते हैं कितना डॉलर है तो इस वाज़े से यहाँ पर अभी option नहीं आ रहा है जैसे option आता है दोस्तों मैं आपको next वीडियों बताऊंगा और इस पीन वेरिफिकेशन लेटर के थूँ जोए आप अपने AdSense में इसमें दियेगे पीन को वहाँ पर डाल कर जोए AdSense को वेरिफाई कर लियोंगे दोस्तों अगर आप कोई जानकारी और वीडियो अच्छे लेगे तो प्लीज लाइक कर दिजिए नेक्स्ट वीडियो देखमेंचे दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा दबा कर आल को उपसन से लेट कर जिए ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ उसका नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैहिं बंदे मातरा